हेलो दोस्तों आपको बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों किसानों का जानी दूश्मन है जो है जंगली जानवर जिसे आपन रोजड़े बोलते हैं यानि कि फसल को बरबात करने में ततपर रहते हैं अगर अगर अपन कितनी महनत करके उस फसल को तयार करते हैं वो एक रात मे यानि कि पूरा चट कर जाते हैं या फिर बिगड़ा करके जाते हैं तो इसका एक ही समाधान है कि आप खेत के चारो और तारबंदी कर दे अब ये जो तारबंदी तारबंदी यानि कि अपने मार्केट में जाके बोलते हैं कि ये तारबंदी क्या बावते हैं बोलते हैं कि 100 रुपई किलो है या 90 रुपई किलो है तो आपने कभी सोचा नहीं कि आप खुद इसका बिजनेस कर सकते हैं रोजगार कर सकते हैं तो मैं लेकर आया हूं आज चैनलिंक जाली कैसे बनती हैं वो मशीन आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं लाइफ प्राक्टिकल देखने वाले हैं किमत क्या है और खर्चा कितना होता है पूरा ओल ओवर इस प्लांट का तो चलिए शुरू करते हैं यह जुलिकी घृत्वीं今日 में आपको बहुत बहुत स्वायत हैं ओस्ञ करके चैनल पर इडियो करदी करें पूरी प्रोसेस बताएंग एक इस इसके रो मटल के बारे में हम पूरा गाइट करेंगे इस वीडियो में अच्छा तो आज अभी देख रहे हैं हम यहां पर यह इतनी बड़ी यह पूरी मशीन है तो इसको मतलब कैसे ऑपरेड किया जाता है पहले यह बात कर लेते हैं इसका पूरा सिंपल प्रोसेज यह मशीन कर दो आजियो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो तो यहां से जो तार आ रहे हैं तब यह ती क्या एक एक तार आ रहे हैं जी तो इसको वापिस जो चैन बनती है वो कैसे बनाते हैं अगर मेनुवल तोड से हाथ से बनाना चाहे तो हाथ से भी बन जाएगी और इसकी जो अगली मेशिन आती है उसका पूरा प्रोसेस करके तैयार हो जाता है अच्छा इसकी यानिक आटोमेटिक मेशिन भी आती है जी सर बिल्कुल अच्छा तो इसको अपरेट करने के लिए ज इतने एच्पी की मोटर लग वी है से सिंगल याइड से चल जाए तो सिंगल फेससे बीचल जाएगी तरिफेस से बीचल जाएगी अच्छा जी अब बात आती है कि इसका जो रॉब मते लेल वो कहां से खरीदना पड़ता है सिर में उनके आसपास की शेतर वे अभी अवेल प्रड़ल लगा रखा यह एक बंडल मतल़ कितने वेट काता है और कितना खर्चा आता है और इस केजी के साफ से मिलता है क्योंकि में अज़की देट होगी उस टाइप से अभी तो पिचान में के दिख साफ से चल रहा है अभी थोड़ा रेधिव है अच्छा हम बात करते है क अगर raw material available हो गया तो आप माहिण में चलता है कि पर डे कितना प्रोडक्शन कर देती है इस मैशीन की द्वारा पर डे 700-800 kg माल बनाकर की तैयार कर सकते हैं अच्छा तो उसके बाद में जो यानि कि प्रोडक्शन तैयार हो जाता है तो उसको sell करते हैं तो उसका market value क्या रहती ह सर मार्केट वेल्यू तो जो भी उनकी यहां पर रेट चल रहा होगा मतलब 1 kg पर मुनाफ़ा लेकर चलो 5-7 रुपे का 1 kg पर मुनाफ़ा हो जाएगा सब कुछ खर्चा निकालने के बाद जो चैनलिंग जाली होती है उसको लगाने के बाद एक काटेदार तार वो लगा ज कर से लिए oven अथा होती है कउैसमेंन के दखनां कर टैयार होती है अचा तो इसमेर के सीमल प्रोसेस यहां पर इसके वायर लगिए है चार पार्ट में कजिक होने के पूरा प्रोसेस होगा और यह तार बनकर कि रेडिय ओगी होगी तार पूरा बंडल यहां पर और सेट हो ज अब बात आती है कि अगर कोई इस मेशिन को खरिदना चाहता है तो आप किस परकार हेल्प कर सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारी कंपनी विजिट कर सकते हैं हम उनको यहां पर डेमो करके दिखाएंगे अब इसकी अगर किमत की बात करते हैं तो आल ओवर यानि कि अगर कोई भी प्लांट लगाना चाहता है तो कितना खर्चा आता है रो मटेरियल समय अगर हम पहले मेशिन की प्राइस की बात कर लेते हैं इस मेशिन की प्राइस है वह 2,35,000 की मशीन है और जो फैंसिंग तार की म मेशिन में ने बताई थी उपिच्चा अजर की मशीन है जी इस ट्रांसपर दोनों में एक्ष्टा है अगर हम रो मटेल की बात करें तो एक तीन लाख रुपी का रो मटेल माला मनला साड़ी तीन लाख रुपी के अंदर बिजनिस शुरू कर सकते हैं रो मटेल हो गया मशी अगर ज्यादा लगाना चाहते हैं तो ज्यादा भी लगा सकते हैं जिससे प्रोडेक्शन का ही अधिक होगा अब कोई भी इस मेशिन को खरीता है तो मतला लाखों रुपए का इन्वेश हो रहा है जिसके माइड में रहता है कि कोई इस पर वारंटी गरंटी भी मिल जाए तो कितनी वारंटी मिलती इस पर है सर मेशिन की वनियर की वारंटी होती है मैशिन में तो कोई खराबी होती नहीं क्योंकि में अगर कभी खराबी आती है तो वह आती है मोटर के अंदर मोटर चाहे तो वह हमारी कंपनी से ले सकते हैं चाहे तो उनके शेत्र से भी ले सकते तो छलो आपने बहुत अच्छी जनकरी दिये हैं बहुत बहुत भधा धन्यवाद तर आपका भी बहुत भी हक्षे c'd share करें लाइक करें साथ में और कोई सुजाओ हो या पिर सवाल हो तो आप हमें कमेंड करके बता सकते हैं अगर आप इस चेनल पर थो सब्सक्राइब करें बेल आइकन को जरूर दबाए और अगर इस वीडियो को Facebook पेज पर देख रहे हैं किसान TV पेज पर आप पेज को फोलो करें और साथ में ही वीडियो को शेयर जरूर करें मिलते हैं अगले वीडियो के साथ तब तक के लिए जै बाराज जै राजस्तान वन दे मात्रम